हाई फ्रेंड्स आज हम लोग ओपीजी डबलो केविल जॉइन्टिंग कर रहा हूं ओपीजी जो एक्स्टा फाइवर है ओपीजी डबलो काट लिया और बोल कटर साइट पे रख दिया ओ आठाराइनम का बोल कटर है अभी टेप लगा रहा हूं बोल कटर से हम लोग ओपीजी डबलो क्रिपरेशन करता हूं आप लोग के पास कोई तरीका है तो हमको जुरूर कमण रख में बताने का अभी एक एक करके हम लोग उपर का जो तार है उसको निकाल रहा हूं निकालके टीप निकाल लेंगे तो अभी टीप तो लगा लिया लेफ साइट में कम से कम देर से 2 मीटर हम रख दे क्यों पीछे में एक राउंड मारेंगे और उपर में हम लोग टेसिंग करने के लिए थोड़ा केविल बरा रखेंगे तो बहुत गर्मी परा क्या करेंगे अभी माथे में तो थोड़ा पसीना छोट रहा था इसलिए गमचा लगा लिया तो आपी देखिए काट रहा हूं बोल्ड कटर से अप लोग के पास में बार-बार बोल रहा हूं कोई तरीका है कटने का तो हमको जुरूर बताने का मतब कैरी करने का सुभीदा हो इसी तरफ का बताने का तुल्स अभी थोड़ा-थोड़ा कटके एल्मोनियम निकल रहा हूं एल्मोनियम जो ट्यूब है वो निकल रहा हूं देखिए निकलने का बात देखें बहुत टाइट है स्टाल लाइट का केविल है हां थोड़ा टाइट है रहता आई है तो अभी अंदर का जो है वो तो निकल लिया अभी जॉयन बक्स को खोल रहा हूं कि सब्सक्राइब कि में हैए अच्छा ज्युम बॉक्स यह बहुत अच्छा ज्व ganzen点 है कि इसकर गृफिंग सहे जो मिसी पुए डालें गेना उन्सका गृफिंग ब्हुत अच्छा प्ख़लेता हैं आच्छा पकल लेता बस हो जाएगा टेप ज्यादा मत मड़ी है एलमोनियम लगा दिया एलमोनियम लगा दिया पाइफ और टाइट हो गया अभी एक डाल दिया और एक डालना बागी है बस यह भी हो गया हो गया बस बड़ा बर इसको देख लीजए और बड़ा बड़ उसको टैट मल लीजिए निए कि दिए के पीछे इसको बिठाने का जागा बहुत अच्छा दे देदिया इस में और माप लेकर टूप काड़ दीजिए हम आप ले लिया और टेप लगा दिया अभी टूप को काड़ देंगे यह स्टीपिंग से हम स्टीपिंग कर रहा हूँ कि फाइवर का जो अंदर का जेल रहता है इसमें ब्लैक कलर का जेल रहता है थोड़ा अच्छा तरह उसको साब कर लेजिए एलकोल कभी नहीं देने का दोस्तों आप लोग बहुत सारे प्लाइसर एलकोल डालके साफा करते कभी नहीं करने का अभी ट्राइ कर दिया हुआ है हुआ है अभी ट्राइ हो गया अभी डंवा डंवी लगा रहा हूं। डामी लगा के चेक करेंगे कितना मिटर का केविल реально पहले उसको भूलते पूस्ट टेस्ट रिपोर्ट महत्या अब्खा सिल के बाद इसल्बहुत केविल तो पुलिंग हो गया उसके बाद टेस्ट करना पड़ता है कि विल बराबर है क्या कोई फाइबर डैमेज नहीं नहीं है लॉस नहीं है वह चेक करने के लिए बस चेक हो चेक तो हो गया कुछ फाइबर कि अभी उसको थोड़ा बाइटनेस बढ़ा लिया क्यों धूब बहुत है इदर स्कीन दिखाए नहीं दे रहा है थोड़ा इसले बाइटनेस मेरे इस अब समय बढ़ा लिया सही तरह बैठा नहीं बैठा अभी तो बैठ गया अभी जाइन्टिंग स्टार्ट हो गया देखिए जाइन्ट ले रहा है 0.01 इसका लॉस आया है बस इसको टेस्ट चल रहा है देखिए जब भी आप टेस्ट करोगे तो डामी फाइबर लगा के टेस्ट करने का तो आपका रिपोट सही तरह आएगा नहीं तो नहीं आएगा अच्छा तरह रिपोट इसका लेंट कम है इसलिए में डामी लगाया बड़ा लेंथ वालग बात है लेकिन छोटा जब लेंथ रहाएगा आपका डामी लगा के टेस्ट करने का बस